बालों का गिरना, तूटना, जड़ना, छोटी छोटी उम्रे में बच्चियों के बाल सफेध होते जा रहे हैं, बाल दो में हो रहे हैं, जड़ रहे हैं, गंजा पना रहा है, बाल रुके होते जा रहे हैं, कंगी करो तो कंगी भर कर बाल नीचे आ जाते हैं, यानि भर भर कर कंगी आजाती है आज मैं आपको एक बहुत बड़ी आईरवेदिक नुस्खा बताने जा रहा हूँ आप इस नुस्खे को इस्तमाल करके सभी तरह की बालों की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं आप हमारी इस और शद्धी को अगर अपने बालों पे लगाएंगे तो आपके बालों में जो केमिकली पिरुभाव है उससे आपके बाल मुक्त हो जाएंगे और आपके बालों में प्राकृतिक चमक कालपान आना शुरू हो जाएगा आपके बाल जढने बंद हो जाएंगे गंजेपन की समस्या दूर हो जाएगी और तोर आपके बाल इतनी तेज रफ़तार से बढ़ेंगे कि आप देखते के देखते रह जाएंगे आप इसे हफ़ते में एक बार, दो बार, तीन बार या चार बार, जितनी चाहो उतनी बार इसे लगा सकते हैं आपला, रीठा, शिका, काई, इन तीनों को बराबर मातरा में ले लीजी और तीनों को पीस कर पाउडर बना लीजी लीजिये बालो की दवा तयार है इस पाउडर के तीन चमच लीजी और इस पाउडर के तीन चमच में दस चमच दही मिला लीजी इसको अच्छी तरह से मिला कर पेस्ट बना लीजी इस पेस्ट को इस तरह से बालों में लगाईए जिस तरह से आप अपने बालों में महनदी को लगाते हैं इस पेस्ट को आदा घंडा बालों पर लगा रहने दीजिए इसके बाद ताजे पानी से सिब को धूलीजी अगर आप इस और शद्दी का इस्तमाल अपने बालों में रेगूलर करेंगे तो आपके बालों में तरह तरह के शेमपूर से या तेस खुझबू वाले तेल से जो नुखसानात हुए है आपके बाल सफ़ेद हुए हैं या आपके बाल जड़ रहे हैं या आपके दो मुवा बाल हो रहे हैं वे बहुत तो इससे जो इसका इंफेक्शन है इसका जो प्रभाव है केमिकल का वो आपका खत्म हो जाएगा और बालों में चमक वापस आजाएगी बाल जढना बंद हो जाएगे दो मुए बाल खत्म होने लगेंगे बाल मोटे होने लगेंगे बाल घने हो जाएगे आपके बालों में मजबूती आ जाएगी और आपकी चोटी मोटी होने लएगी बालों की स्ट्रेंग्थ वापस आ जाएगी तो फरेंड्स आपको हमारी ये वीडियो कैसे लगी अगर अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा और अपने मित्रों में शेयर कीजीगा अब आपसे मैं विदा चाहता हूँ जैहिन जैभारत